So hi guys, welcome back to my new video. इसके अंदर मैं पढ़ाने जा रहा हूं आपको रस की बूंदें। ये हिंदी का एक पार्ट है जो आपको कक्षा सात की रोली पुस्तक में देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट किए चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। सो फ्रेंड्स, ये देख लीजिए, अब मैं आ गया हूँ और मैं अब आपको लेकर चलता हूँ पद एक पे। पहले पंक्तियां फिर उनके अर्थ। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए शुभ काम में देरी कैसी। तो पंक्तियां ये है, मानुस हो तो वही रसखानी, बसो ब्रज गोकुल गांव के ग्वान, जो बसो हो तो कहा बस मेरो, चरो नित नंद की धेनु मंझारन, पाहन हो तो वही गिरी को, जो कियो हरिछत्र पुरंदर धारन, जो जग हो तो बसेरो करो, मिली कालिंदी कुल कंबर की धारनी। ठीक है, तो ये देख लीजिए, मैंने ये पूरी पंक्तियां पढ़ दी है। अब इसका अर्थ क्या है यहाँ पे तो आप पढ़ ही सकते हैं, लेकिन मैं भी आपको बोल के समझाता रहूंगा। प्रस्तुत पंक्तियों के अंदर ये बताया गया है कि कवि का, कवि रसखान जी का कृष्ण जी के साथ क्या लगाव था, उनके गांव गोकुल ब्रज के साथ क्या लगाव था। उन्होंने इसी चीज का वर्णन बहुत ही अच्छी तरीके से किया है। उन्होंने कहा है कि उनका मानना है कि जो कृष्ण जी है वो कण कण में बसते हैं, ब्रज के कण कण में बसते हैं। इसी वजह से से वह अपना हर एक जन्म यानी प्रत्येक जन्म इसी ब्रज की धरती पर लेना चाहते हैं, यानी इसी गोकुल ब्रज पे लेना चाहते हैं। फिर उन्होंने यह भी बताया है कि मनुष्य के रूप में हो तो वो वह बनना चाहते हैं, वह गोकुल के ग्वालों के बीच में रहना चाहते हैं। वो तो आपको पता ही होगा क्योंकि वो क्योंकि वो कृष्ण जी भी खुद गायों को चराते थे और गायों को चराने वाला होता है ग्वाला, तो उनको उनके साथ रहने का मौका मिलेगा। पशु के रूप में बने तो वह जन्म, अगर वो पशु के रूप में उनका जन्म हो तो वो गोकुल की गायें बनना चाहते हैं, जिन्हें कृष्ण जी या बाकी ग्वाले फहराया करते थे थे। और फिर उन्होंने ये बताया है वो पत्थर भी बनना चाहिए, यानी कोई प्रस्तर भी बनना चाहे तो वे वही गोवर्धन पर्वत बनना चाहते हैं जिसे कृष्ण जी ने अपनी नन्ही उंगली पे उठाया था इंद्र जी के प्रकोप से बचाने के लिए गांव वासियों को। तो ठीक है फ्रेंड्स, इसके अंदर फिर अब कंक्लूजन में ये बनता है कि वो कुछ भी बनना चाहते हैं, लेकिन वो चीज या तो कृष्ण जी से या कृष्ण जी जहाँ पे रहते हैं यानी गोकुल ब्रज से जुड़ा हुआ हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब मैं मूव करता हूं अपने पदों पे। ठीक है फ्रेंड्स, तो या लकूटी अरु कामरिया पर राज तिहपुर को तजी दारू। आठों सिद्धियों नवो निधि के सुख नंदन की गाय चरा चराए बिसारे। रसखान कबो इन आखिन सो ब्रज के बन बाग त्याग निहारे। कोटिक एक कल धोत के धाम करिल के कुंजन ऊपर वहारे। इसके अंदर ये मैंने अब पढ़ दिया है पद दो। अब इसका अर्थ क्या है, इनका मीनिंग क्या है, वो है, है यहाँ पे मैं आपको पढ़ता जाता हूँ। प्रस्तुत प्रस्तुत पंक्तियों पंक्तियों में कवि रसखान जी बताना चाहते हैं कि उनका कृष्ण जी से लगाव और भी ज्यादा है। वो क्या है उनका है, वह कृष्ण जी की लाठी और कंबल बल के लिए, वो कृष्ण जी की, अगर उन्हें कृष्ण जी की लाठी या कंबल बनने का मौका मिले तो वो तीनों लोगों का राजपाट तक छोड़ सकते हैं, यानी उसका त्याग कर सकते हैं। अगर उन्हें नंद की गायों को चराने का मौका मिल जाए तो वो आठों सिद्धियों और नौ निधि निधियों को का सुख भी निर्झावर करने को तैयार है, यानी त्यागने को तैयार है। जब वह कवि ने ब्रज के वनों, नो बगीचों, तालाबों इत्यादि को देखा था, देखा है, वह इनसे दूर नहीं रह पा रहे, इनसे दूर नहीं जा पा रहे हैं। जब से कवि ने करिल की झाड़ियों और वन में को देखा है, वो इनके ऊपर करोड़ सोने के महल भी निर्झावर करने को तैयार है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये सारी चीजें कृष्ण जी से रिलेटेड है और अगर इन्हें ये मिल जाए तो इन्होंने बता दिया है कि वो क्या-क्या निर्झावर कर सकते हैं। तीनों लोक का राजपाट जो आज के टाइम में इम्पॉसिबल है लेकिन बहुत महान काम है, वो निर्झावर कर सकते हैं। आठ, आठ सिंधियों और नौ निधियों का अगर आपको सुख मिल जाए तो आपकी लाइफ एकदम फैंटास्टिक बन जाती है। वो उसके सुख को त्यागने के लिए तैयार है। और फिर उन्होंने ये भी बताया है कि जिन महल करोड़ों सोनों के महल बन जाए और जिनसे वो ऐश और आराम कर सकते हैं, अगर उन्हें फिर ये वन में ही रहने का मौका मिल जाए, यहाँ पे टहलने का, यहाँ पे देखने का मौका मिल जाए, तो वह ये, ये महल, सोने के महल, करोड़ों महल निर्झावर करने को तैयार है। अब मैं आता हूँ पद तीन पे। तो ये आ गया है मेरा पद तीन, तो मैं पढ़ लेता हूँ। शेष गणेश रमेश दिनेश सुरे सहु जाही निरंतर गावे, जाही आनंदी आनंद अखंड अच्छेद अभेद सुभेद बतावे। नारद से सुख व्यास रटे, पचिहारे तऊ पुनि पार न पावे पावो। ताही अहिर की छोरिया छछ छछिया भरी छाछ पे नाच नचावे। तो इसके अंदर आपने देख ही लिया है। मैं आपको बता दूं कुछ ये वर्ड जो आपको शायद समझ में ना आ रहे हो, शेष, गणेश, रमेश, नीरेश, सुरेश, ऐसे करके जो नाम है ये सारे भगवान जी के नाम है, भगवान के नाम है। और फिर आनंद, अखंड, अभेद, अब अच्छेद, ये सारी वो क्वालिटीज है जो इन भगवानों ने कृष्ण जी के द्वारा कृष्ण जी को बताई है। मैं आपको लाइंस पढ़ा देता हूँ, यहाँ पे मेरा कर्सर दिख रहा होगा। प्रस्तुत पंक्तियों ये बताना चाहती है कि सारे भगवान शेषनाग, महान इंद्र जी, इन्हें इन्हें सब बताते हैं कि कृष्ण जी कितने ही महान थे, उनका कभी अंत नहीं हो सकता, यानी अनंत है, उन्हें कभी कोई छेद नहीं सकता, भेद नहीं सकता, इसलिए वो अच्छेद है, अभेद है और सुभेद यानी अच्छी होता है, ठीक है। नारद भगवान से बड़े बड़े कवि भी ये नहीं समझ पाते कि ये क्या है कृष्ण लीला, इतनी मोहन क्यों है ये कृष्ण लीला। आप समझ ही गए होंगे कि ये नारद भगवान है। नारद भगवान से पढ़े हुए बड़े बड़े कवि या कवि भी है, वो भी आज तक समझना चाहते हैं लेकिन समझ नहीं पाते कि ये कृष्ण लीला जो है इतनी मनमोहन, इतनी नटखट क्यों है। कृष्ण जी मनपसंद छाछ के लिए ब्रज की गोपी, अब उन्होंने ये लास्ट लाइन के अंदर आपने शायद अगर कृष्ण जी की एनिमेटेड मूवी देखी होगी उसके अंदर आपने ये देख रखा होगा कि कृष्ण जी को वो छोरिया जो होती है जो बीच में जा रही होती है और मथुरा तक मथुरा तक ले जा रही होती है राजा कंस के पास मक्खन, वो कहते हैं कि नहीं ये मक्खन मुझे दे दो, या फिर वो कहते थे कि तुम्हें एक शर्त पे मक्खन दे देंगे, पहले तुम नाच के दिखाओ। तो वो चाहे तो चुटकी बजाए, वो तो भगवान है क्योंकि चुटकी बजा के माखन ले सकते हैं, लेकिन फिर भी उन छोरियों के सामने वो नाचते हैं और फिर माखन खुशी खुशी लेते हैं। तो अब आता है सारांश, यानी अब मेरा नाम समझ गए होंगे लेकिन नहीं, कहानी का सारांश यानी कहानी की समरी। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इन तीनों कलर के हिसाब से मैंने आपको पद एक है यहाँ पे, पे यहाँ पे ये पद दो है, यहाँ पे ये पद तीन है, ठीक है फ्रेंड्स। तो पद एक के अंदर मैं अब आपको जल्दी से बता दूंगा, इसके अंदर प्रेम बताया गया है, इसके अंदर ये बताया गया है कि वो हर एक चीज गोकुल में ही हो, गोकुल ब्रज से रिलेटेड हो। अगर वो कोई वो बने गाय बने तो वह वो गाय बने जिन्हें चराया जाता था कृष्ण जी के द्वारा, यानी नंद की गाय। अगर वो कोई इंसान बने तो वह इंसान बने जो गोकुलों ग्वालों के बीच में जन्म ले। और अगर वो कोई पत्थर बनना चाहे तो वो गोकुल पत्थर बनना चाहे जिसे कृष्ण जी ने अपनी नन्ही उंगली पे उठाया था इंद्र के प्रकोप से बचाने के लिए, यानी वो एट द लास्ट कुछ भी बनना चाहते थे, लेकिन ब्रज की भूमि से रिलेटेड ही बनना चाहते थे, क्योंकि उनका मानना था कि ब्रज के कण कण में में कृष्ण जी है। ठीक है, अब मैं आता हूँ अपने पद दो पे। या लकूटी अरु, मैं इसको अभी पढ़ूंगा नहीं। इसके अंदर क्या बताया, इसके अंदर बताया कि वो क्या क्या निछावर कर सकते हैं। फिर उन्होंने बताया था कि वो तीनों लोग का राजपाट त्याग सकते हैं, आठ सिंधियों और नौ मैं एक बार आपको स्लाइड पे ही ले जाता हूँ, ठीक है, यहाँ पे आ गया हूँ मैं स्लाइड पे, ठीक है। तो इसके अंदर उन्होंने क्या बताया, उन्होंने यही तो बताया है कि वो वो तीनों लोगों का राजपाट त्याग सकते हैं, वह आठों सिद्धियों एवं नौ निधियों का सुख त्याग सकते हैं और करोड़ों सोने के महल को भी निछावर कर सकते हैं अगर उन्हें कुछ बातों से मिल जाए। वो तीनों लोगों को त्याग, तीनों लोगों को, ठीक है, वो तो मैं बता ही चुका हूँ, तो वो मैं नहीं बताऊंगा दोबारा। फिर मैं ले जाता हूँ आपको वही रिकैप वाले पेज पे। तो यहाँ पे मैं आ गया हूँ फिर से, तो, तो और आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने आपको बता दिया है ये पद दो। अब मैं आता हूँ पद तीन पे। पद तीन में बताया गया है शेष गणेश दिनेश सुरसुहे जाही, ये सब भगवान जी जो थे वो सब बताते हैं कि ये कृष्ण जी जो है क्या क्या है। कृष्ण जी अनादि है, अनंत है, अखंड है, अच्छेद है, अभेद है, सुभेद बताए जाते हैं। फिर उन्होंने ये भी कहा है कि कोई भी कवि जो नारद जी से पढ़ा हो, जैसे व्यास हो या कोई और हो, जो भी कोई भी है, कोई भी कवि है, वो आज तक ये नहीं समझ पाया है कि ये कृष्ण लीला इतनी मनमोहन, इतनी नटखट और इतनी अच्छी क्यों है। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ होता है हमारे ये रस की बूंद वाले चैप्टर का अंत। ये एक पोयम थी, ठीक है, और इसका कवि रस जी, रसखान जी है और ये बहुत ही अच्छी पोयम है। यदि आपको इनके कुछ कुछ शब्द हैं उनके मतलब पता चल जाए तो आपको मेरी वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं पड़ती, आप अपने आप ही इनकी मतलब खुद ही ट्रांसलेट कर सकते थे। इन जो कॉम्प्लेक्स लाइन, अगर आप पहली बार पढ़ोगे तो आपको ये बहुत कॉम्प्लेक्स लाइन लगेगी। मैंने जब पहली बार पढ़ा था तब मेरे भी दिमाग का फ्यूज उड़ गया था, लेकिन फिर मैंने इसको एक बार पढ़ा, दो बार पढ़ा, तीन बार पढ़ा और अब जाके देख लीजिए मैं फाइनली आपके सामने कितना अच्छे से बोल पा रहा हूँ और देख सकते हैं आप। तो मैंने अब आपको ये तीनों पद पढ़ा दिए हैं और अगर आपका कोई भी डाउट हो तो ऑलवेज मैं यही कहता हूँ कि कमेंट करके पूछ लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है और आंसर आपको जल्द से जल्द मिल जाएगा। तो अब मैं आपको मिलूंगा अपनी नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड एंड ब्लेस्ड।